हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, pulmonologist and respiratory physician, आज आपके सामने लेकर के आया हूँ एक नया वीडियो bronchoscopy के ऊपर। bronchoscopy या फेफड़ों की दूरबीन द्वारा जांच। तो bronchoscopy एक मशीन होती है जिसके माध्यम से हम पेशेंट के डायरेक्ट लंग्स में जाकर के उसको आई पीस से या वीडियो पे देख सकते हैं और उसकी इमेजेस देख करके हम पेशेंट के लंग्स के अंदर जा जाते हैं और उसके एयरवेज को इंस्पेक्ट करके बहुत सारे काम कर सकते हैं। आइए जानते हैं bronchoscopy किन किन मरीजों की की जाती है। bronchoscopy उन मरीजों की की जाती है जिनको टीबी का शक होता है, एक्सरे में या सीटी स्कैन में कोई ओपेसिटी आती है लेकिन बलगम में टीबी का कीटाणु निगेटिव आता है, तो हम फेफड़ों के अंदर से दूरबीन के माध्यम से बलगम इकट्ठा कर लेते हैं जिसको हम ब्रोंको एल्वियोलर लवाज या बाल कहते हैं और उसको लैब में भेज देते हैं। लैब में टीबी के कीटाणु की जांच करके हम ये पता लगा सकते हैं कि पेशेंट को टीबी है या नहीं है। दूसरे टाइप का इंडिकेशन है bronchoscopy का, जैसे किसी पेशेंट की कफ है या खांसी है जो कि अनएक्सप्लेन्ड है, छः हफ्ते से ज़्यादा है और पेशेंट का एक्सरे और सीटी स्कैन नॉर्मल है और कफ का, खांसी का कोई रीज़न भी समझ में नहीं आ रहा है, तो हम दूरबीन के द्वारा उसके फेफड़ों को डायरेक्ट वीडियो पे देख सकते हैं और खांसी का कारण जान सकते हैं। तीसरा होता है इसका इंडिकेशन करने का हिमोप्सिस या मुंह से ब्लड का आना। अगर पेशेंट के मुंह से ब्लीडिंग हो रही है लगातार और उसके एक्सरे या सीटी स्कैन में कोई ओपेसिटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, तो भी हम दूरबीन द्वारा फेफड़ों की जांच करके ये पता लगा सकते हैं कि ये ब्लीडिंग कहाँ से हो रही है। और कुछ एक रिसेंट एडवांसेस ऑफ bronchoscopy में कुछ एक तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उनको यूज़ करके ब्लीडिंग को रोक भी सकते हैं। नेक्स्ट, अगर किसी पेशेंट के लंग्स में कोई गांठ है, जैसे कि कैंसर के पेशेंट्स में होती है, तो हम दूरबीन के द्वारा उसके लंग में से गांठ का बायोप्सी भी कर सकते हैं, जिसको बायोप्सी को हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए लैब में भेज करके ये पता लगा सकते हैं कि पेशेंट को कैंसर है या नहीं है। इसके अलावा अगला इंडिकेशन है इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़, जिसे हम आईएलडी बोलते हैं। आईएलडी पेशेंट्स में हम लंग्स के अंदर से बायोप्सी ले लेते हैं ब्रोंकोस्कोप के माध्यम से और उसको लैब में भेज करके हम ये पता लगाते हैं कि पेशेंट को आईएलडी है या नहीं है और अगर है तो किस तरीके का है। नेक्स्ट इंडिकेशन bronchoscopy का होता है TBNA, transbronchial needle aspiration. जैसे दोनों लंग्स के बीच में जो जगह होती है वहाँ पे कुछ गांठें होती हैं जिसे हम लिम्फ नोड्स बोलते हैं। उस लिम्फ नोड के अंदर से निडल से हम सैंपल ले लेते हैं और स्लाइड पे लगा करके लैब में भेज देते हैं और ये पता लगाते हैं कि पेशेंट को कैंसर है या टीबी है या कोई इन्फेक्शन है और गांठों का रीज़न क्या है। इसे हम टीबीएनए बोलते हैं, जो कि ब्रोंकोस्कोप के माध्यम से किया जा सकता है।
इसके अलावा कुछ पेशेंट होते हैं जो फॉरेन बॉडी अपने अंदर ले लेते हैं, जो ट्रेकिया में आ जाती है और आगे जा कर के ब्रोंकस में फंस जाती है। जैसे बच्चे कॉइन निगल लेते हैं या पीनट निगल लेते हैं, जैसे जैसे कोई डेंचर होता है टूट के अंदर चला जाता है लंग्स में, तो उसको निकालने के लिए, फॉरेन बॉडी को बाहर निकालने के लिए भी हम दूरबीन के जांच का प्रयोग करते हैं। अगला इंडिकेशन होता है स्टेंट डालने में। जैसे किसी पेशेंट के यहाँ पर ट्रेकिया में नैरोइंग हो जाती है या ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है या स्ट्रक्चर बन जाता है, तो हम स्टेंट डाल करके इसके ट्रेकिया को, एयरवे को खोल देते हैं। तो स्टेंट डालने में भी bronchoscopy का प्रयोग होता है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको आज ये वीडियो पसंद आई होगी। हम अपने नेक्स्ट पार्ट में bronchoscopy के रिसेंट एडवांसेस और जो नई नई तकनीक आई हैं उनको जानेंगे कि bronchoscopy के और नए नए क्या इंडिकेशंस हैं। आई होप फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.